अमेरिका और भारत के रिश्ते काफ़ी हद तक सुधर गए हैं। दोनों देश एक दूसरे के साथ है। वैसे भी पीएम मोदी विदेशी देशों के साथ अपने रिश्ते सुधारने में लगे हैं। ऐसा विश्वास मोदी भक्तों और भाजपाइयों का है। जहाँ पीएम मोदी इन दिनों जापान के दौरे पर हैं, वहीं अमेरिका की तरफ़ से एक बड़ा बयान आया है, या यूँ कहें कि अमेरिका ने एक बड़ा झटका दिया है। दरअसल, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस के परेड पर भारत आने से साफ़ इनकार कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने इसके लिए अपनी व्यस्तता का हवाला दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, वो इन दिनों बेहद व्यस्त रहेंगे, इसलिए वो भारत नहीं आ पाएँगे। ट्रंप ने भारत न आ पाने के लिए 26 जनवरी के आसपास अपनी व्यस्तता को वजह बताया है। माना जा रहा है कि ट्रंप का स्टेट ऑफ़ यूनियन को संबोधन मुख्य वजह है, जो कि 22 जनवरी से फरवरी के पहले सप्ताह के बीच हो सकता है। ट्रंप का यह फैसला ऐसे वक्त आया जब अमेरिका और भारत के रिश्तों में रूस से हथियार खरीदने के चलते कुछ तनाव चल रहा है। रूस से डील के पहले तक कयास लगाए जा रहे थे कि ट्रंप 26 जनवरी को भारत आ सकते हैं, लेकिन बाद में अमेरिका का जैसा रुख रहा, उससे आशंका जताई जा रही थी कि यह दौरा रद्द हो सकता है। आपको बता दें कि कुछ समय पहले ही व्हाइट हाउस की तरफ़ से बयान आया था कि ट्रंप गणतंत्र दिवस के मौके पर भारत जाएँगे या नहीं, इस पर अभी तक फैसला नहीं लिया गया है। हालाँकि व्हाइट हाउस ने इससे पहले कहा था, ट्रंप को निमंत्रण गणतंत्र दिवस के लिए ही दिया गया था। ट्रंप को यह निमंत्रण पीएम मोदी के 2017 के अमेरिकी दौरे पर दिया गया था। दोस्तों, आपको ये भी बता दें कि इससे पहले 2015 में तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने अपनी तमाम व्यस्तताओं के बीच में समय निकालकर रिपब्लिक डे ऑफ़ इंडिया के दिन चीफ गेस्ट के तौर पर शिरकत की थी। ऐसे में डोनाल्ड ट्रंप का भारत न आना इसी बात से जोड़ा जा रहा है कि भारत और अमेरिका के बीच संबंध कुछ ठीक नहीं चल रहा है।